अंडरवेट किया। नीतीश कुमार जी जिस तरीके से एनडीए से अलग हुए थे या गठबंधन में उसका कन्वेनर बना देता तो निश्चित तौर पर उस समय <clears throat> की जो परिस्थिति फिजा बना था वो फिजा आज चुनाव तक बरकरार रहता और आज भारतीय जनता पार्टी की दुर्गति हो गई होती।
मिलता संयोजक। मानते हैं कि नीतीश कुमार वो एक्का हैं जो जिस पाले में रहेंगे, बिहार में या केंद्र में, सरकार उसी की बननी है।
अब ये तो देखने की बात है, ये तो सामने आ गई बात।
नालंदा नहीं, पूरे प्रदेश की इच्छा है कि कौशलेंद्र जी इस बार मंत्री के रूप में आए।
नीतीश कुमार की बड़ी भूमिका होगी इस सरकार में। सोचिए, इंडिया गठबंधन के निर्माता थे, अगर इंडिया गठबंधन में उनको संयोजक बनाया जाता तो आज खेल पलट गया होता। खैर, नीतीश कुमार पिछले 20 साल से सत्ता के सबसे बड़े किंग मेकर हैं। पिछले 20 साल से वो मुख्यमंत्री हैं। अब केंद्र सरकार में उनकी बड़ी भूमिका है। और वहीं नालंदा एक ऐसी सीट है, अगर आप बिहार की राजनीति, देश की राजनीति जानते हैं, नीतीश कुमार की राजनीति जानते हैं, तो नालंदा वो गृह जिला है नीतीश जी का जहां से चौथी बार उनके सांसद कौशलेंद्र कुमार चुनाव जीत के आए हैं। उनके समर्थक हैं मेरे साथ जो चाहते हैं कि इस बार जो सरकार, केंद्र की सरकार बन रही है, उसमें कौशलेंद्र जी जो पिछड़े समाज से भी आते हैं, बैकवर्ड समाज से आते हैं, नीतीश जी के बहुत करीबी लोगों में से हैं, उनको कोई बड़ी जिम्मेदारी मिले। सर, अपना परिचय दे दीजिए।
प्रोफेसर अशोक कुमार सिंह, पूर्व प्रदेश महासचिव, जनता दल यू बिहार।
क्या लगता है कि कौशलेंद्र जी चौथी बार जीते हैं और नीतीश जी की भूमिका, इन दोनों लोगों को कैसे देख रहे हैं?
देखिए, नीतीश जी तो भी नालंदे के गिट्टी मिट्टी में पैदा लिए हैं और वहीं से राजनीति भी शुरू की है। हरनौत विधानसभा से उनकी राजनीति शुरू हुई है और 1985 में वो विधायक बने। विधायक बनने के बाद नालंदा की जनता ने उनको हाथों हाथ लिया और नीतीश कुमार जी पीछे मुड़ करके फिर नहीं देखे। एक तो है ये बात कि नीतीश जी को नालंदा की जनता बहुत मानती है।
शुरुआत में एक दो बार असफल भी हुए थे
वो 77 में हारे हैं चुनाव, 80।
कर्पूरी ठाकुर के, लेकिन भरोसेमंद आदमी थे।
हाँ, कर्पूरी ठाकुर के बहुत भरोसेमंद आदमी थे, इसलिए कर्पूरी ठाकुर ने उनका टिकट कभी नहीं काटा, हारते गए तब भी नहीं। दो बार हारे हैं, 77 और 80 में, लेकिन 85 में उन्होंने फिर जो जीता उसके बाद से पीछे मुड़ करके उन्होंने नहीं दिया, कभी चुनाव नहीं हारे।
फिर कभी चुनाव ही नहीं हारे।
और नहीं तो फिर जब तक लड़े
एक बार तो बाढ़ में उनके बारे में है कि बाढ़ में लोकसभा लड़ रहे थे, कहे कि हम आएंगे ही नहीं।
बाढ़ में जी नहीं, बाढ़ में नहीं, 1995 में जब बागी हुए थे और समता पार्टी का गठन हुआ था तो उस समय हरनौत विधानसभा से उन्होंने नॉमिनेशन कराया था।
और हरनौत विधानसभा में नॉमिनेशन करने के बाद उन्होंने कहा कि हम एक दिन भी क्षेत्र में नहीं आएंगे, क्योंकि हमको पूरे बिहार घूमना है और हम हरनौत में जब आएंगे तो हम यहीं लटपटा के रह जाएंगे, इसलिए हम हरनौत नहीं आएंगे, बाकी आप लोगों का काम है चुनाव जिताना। और लोगों ने जिताया था खूब तन मन से।
लेकिन लोकसभा में भी इस तरह की बातें कही जा रही है कि एक बार लोकसभा बाहर से जीतते थे ना वो,
जी, बाढ़ लोकसभा था, उसमें बाढ़ लोकसभा में ऐसा वो कभी नहीं किए थे, लेकिन हरनौत में 95 में जब लड़े थे, लालू जी से बगावत करके जब समता पार्टी का गठन हुआ था, उस समय हरनौत से उन्होंने नॉमिनेशन कराया था और उन्होंने कह दिया था वहाँ की जनता को, कार्यकर्ता को कि हम नॉमिनेशन कर देते हैं, चुनाव आप लोगों को लड़ना, हम एक दिन भी नहीं आएंगे।
इस बार इंडिया गठबंधन से चूक हो गई, उनका जो मान सम्मान नहीं किया गया। उन्होंने गठबंधन बनाया, पहली मीटिंग अपने यहाँ रखी, लोगों ने उनको मतलब अंडर वेट किया और इसका ये नतीजा है।
हाँ, सही बात है। ये कहने में हमको भी कहीं गुरेज नहीं है, अंडरवेट किया।
नहीं तो आज वो प्रधान
नीतीश कुमार जी जिस तरीके से एनडीए से अलग हुए थे और जिस तरीके से विपक्ष को एकजुट, हाँ, ताकत मिलना शुरू हो गई थी, हाँ, बैठे हुए थे और नीतीश कुमार जी ने मुकाम तक पहुंचाने का जिम्मा लिया था, सिमटा देंगे, हाँ,
इंडिया गठबंधन, हाँ, वहीं से विपक्ष को ताकत मिलनी शुरू हुई थी। नहीं तो चारों तरफ चुप्पी थी, लोग डर के बैठे हुए थे। 100 सीट बीजेपी, उन्होंने कहा था कि 100 सीट बीजेपी की कम हो जाएगी और 100 सीट उनके आने से फिर बढ़ गया बीजेपी का
बढ़ गया। तो उनको यदि इंडिया गठबंधन में, हम नहीं जानते हैं प्रधानमंत्री का उम्मीदवार बनते कि नहीं, लेकिन एनडीए उसका कन्वेनर बना देता तो निश्चित तौर पर उस समय <clears throat> की जो परिस्थिति फिजा बना था वो फिजा आज चुनाव तक बरकरार रहता और आज भारतीय जनता पार्टी की दुर्गति हो गई होती।
मान सम्मान मिलता। संयोजक मानते हैं कि नीतीश कुमार वो एक्का हैं जो जिस पाले में रहेंगे, बिहार में या केंद्र में, सरकार उसी की बननी है।
अब ये तो देखने की बात है, ये तो सामने आ गई बात। बिहार में तो खैर उनका जिधर जाएंगे उधर सरकार बनेगी
नहीं, अब तो केंद्र में भी यही हो रहा है ना पिछले 3 बार से।
और उनका कई लोग कहता है कि पलटू राम है, लेकिन मेरा अपना मानना है कि नीतीश जी जब कभी भी इधर से उधर निर्णय लिए हैं तो मेरा मानना है कि वो बिहार और बिहार की जनता के हित में उन्होंने निर्णय लिया है।
अरे पलटू क्या होता है राजनीति में? राजनीति में तो अरे बोलने, आप बताइए ना, पिछले नरेंद्र मोदी चुनाव जीत रहे हैं 3 बार से, लेकिन नरेंद्र मोदी तभी सरकार में आते हैं जब नीतीश कुमार उनके साथ होते हैं, या बिहार में बीजेपी तभी सरकार में आती है जब नीतीश जी उनके साथ होते हैं।
लोग जो बोलता है उसकी बात करते हैं तो हाँ,
मतलब बीजेपी तभी है जब नीतीश जी हैं।
उनके साथ जब नीतीश जी, ये बात भी सही है।
ये लेकिन उनके कार्यकर्ता बहुत डरे सहमे रहते हैं, ये भी बात नहीं बोलना चाहते।
<laughs> नहीं, कार्यकर्ता नहीं, डरे डरे सहमे कार्यकर्ता नहीं रहते हैं।
या नीतीश जी को ये भी पसंद नहीं है कि
हम लोगों के पार्टी में अनुशासन है और नेता हम लोगों को एक ही है, नीतीश कुमार जी।
अनुशासन है।
और नीतीश कुमार जी जो निर्णय लेते हैं वो सबों के हित में लेते हैं, समझ गए कि नहीं? इसलिए उनके अनुशासन के दायरे में ही हम लोग रहते हैं।
बहुत भीतरघात करने की लोग कोशिश की, लेकिन वो भांप लेते हैं।
तुरंत भाग जाते हैं।
वो तो अपने में इस मामले में तो बहुत ही वो क्या कहिएगा, देहाती भाषा में कहिए माहिर आदमी
कौशलेंद्र जी बहुत करीबी लोगों में से
है, निश्चित तौर पर है। कौशलेंद्र जी आखिर करीबी नहीं है तो चार चार बार उनको, उनके ऊपर ट्रस्ट किया, विश्वास करके उनको टिकट दिया और वहाँ से वे 4 बार जीते और नालंदा से गृह जिला है।
और नालंदा से वो भी, जो उनका गृह जिला है।
हाँ, कार्य क्षेत्र, कर्म भूमि कहे ना कि उसी मिट्टी गिट्टी में पैदा लिए हैं और राजनीति का शुरुआत भी वहीं से की है।
कहा जाता है कि नीतीश जी की पूरी राजनीतिक कर्म भूमि कहिए उसको।
जो भी कभी किए हैं तो कभी नालंदा नवनिर्माण समिति बनाए, तो फिर जब नालंदा नवनिर्माण समिति बना तो उसके माध्यम से लोगों को संगठित करने का काम किए। फिर टाल संघर्ष समिति बनाए, तो टाल संघर्ष समिति के माध्यम से उन्होंने लोगों को संगठित करने का काम किया और जिसका नतीजा है कि आज मुख्यमंत्री जो है बिहार और दिल्ली के,
एक जो बड़ा काम किया, जो मुझे लगता है एक सांस्कृतिक काम जो उन्होंने किया है, चाहे वो कन्वेंशन सेंटर देखिए, सम्राट अशोक कन्वेंशन सेंटर पटना में, राजगीर का जो विकास किया है, पटना का जो विकास किया और बिहार का जो ओवरऑल विकास किया उन्होंने, इस पर कभी चर्चा नहीं होती है।
ये बात सही कहते हैं कि चर्चा नहीं होती है। आज हम मुख्यमंत्री से गए थे मिलने के लिए, तो जब हम नालंदा का कुछ बात रखे तो उन्होंने कहा क्या अशोक जी और क्या नालंदा में इतना तो हुआ। हम कहा कि हुआ बहुत है सर, आप नालंदा के हैं और बिहार, हाँ हाँ
भगवान बुद्ध के जिस तरह से बड़ी बड़ी मूर्तियां बनवाई है उन्होंने, राजगीर को जिस तरह से इंटरनेशनल पर्यटक स्थल बना दिया, इस बार तो रोड शो भी कर रहे थे राजगीर में वो।
हाँ, तो हमने कहा कि उन सारी चीज़ों को अक्षुण्ण रखने का काम नालंदा और बिहार की जनता का है। आपने तो बहुत कुछ कर दिया है और हम समझते हैं कि विकास की भूख तो
अभी भी आप लोगों से राय लेते हैं कि क्या करने की जरूरत है?
हाँ राय लेते हैं,
इतना में तो नेता अपने आप को सातवें आसमान पर समझता है।
हाँ समझता होगा, लेकिन हम लोग तो कभी आसमान पर नहीं समझते हैं।
नहीं, नीतीश जी राय लेते हैं अभी भी अपने कार्यकर्ताओं से।
हाँ, कार्यकर्ता से फीडबैक लेते हैं और यदि कोई बात नहीं मालूम होती है तो वो कह देते हैं कि आप लोगों ने तो कभी बताया नहीं काम।
अच्छा, ये भी आरोप कह रहे थे उसी समय कि बताएं नहीं आप, हमारी क्या गलती है?
हाँ हाँ, कितना जाना, हाँ हाँ, वो बोलते हैं, वो बोलिए देते हैं कि आप लोगों ने तो किसी ने बताया नहीं काम के लिए, हम तो समझ नहीं पाए थे।
हाँ भाई, नेता हैं, मुख्यमंत्री हैं, पूरा प्रदेश देखना है, देश की राजनीति भी देखनी है। तो मैं अनिल जी क्या क्या कहें, कौशलेंद्र जी के आप करीबी लोगों में से हैं, इस बार मंत्रालय मिलेगा?
देखिए, वो तो हमारे सर्वमान्य नेता नीतीश कुमार जी हैं, वो जो फैसला ले लें, लेकिन इतना ज़रूर मैं कहूँगा shambhu जी इस चैनल के माध्यम से कि अगर नालंदा के बेटा अगर मंत्री पद पे स्थापित होते हैं तो नालंदा के लोग नहीं, पूरे बिहार के भी लोग, दबे कुचले लोग जो है, शोषित लोग हैं, हाँ, वो सारे लोग।
अब पूरा बैकवर्ड देश भर के, रीवा से लेकर इलाहाबाद से लेकर फुलपुर से लेकर पूरा पटेल समाज भी बहुत खुश होगा।
सारे लोग बिल्कुल है जो कि उत्साहित रहेगा और इसमें कोई दुमत की बात नहीं है कि आगामी जो चुनाव आएगा उसमें भी पूर्ण बहुमत दे करके फिर से विजय कराएगा नीतीश जी को। इसलिए माननीय सांसद को मंत्री पद मिलना चाहिए। मेरा एक व्यक्तिगत राय है। मैं एक सामाजिक संगठन चलाता हूँ, उसके अंतर्गत मैंने अभी प्रचार प्रसार में भी गया, वहाँ पे 10 दिन लगाया भी वहाँ जा कर के कि कहाँ कहाँ क्या कमी है उसको भी अपने बलबूते, ऐसा नहीं कि मैंने माननीय सांसद के ऊपर बोझ बन करके, तो मैं ज़रूर करूँगा। आपको हर जनता जो बिहार के लोग हैं, नालंदा के खास करके हैं, वो चाहते हैं कि इस बार कौशलेंद्र जी कोई अच्छे पद पे आए, सांसद ही तक ना रहें। आगे किसने देखा क्या
नालंदा ने नीतीश जी को भी बहुत कुछ दिया है। नालंदा का कर्ज भी इस तरह से उतर जाएगा अगर नालंदा के एमपी को मंत्री बनाया जाए।
स्वाभाविक है shambhu जी है। तो मैंने, आप भी कह रहे हैं, आप दूसरे प्रदेश से भी आ रहे हैं तब भी कह रहे हैं, तो हम लोग का तो बिल्कुल गर्वान्वित।
हम भी बिहार प्रदेश के हैं, जिला अलग है हमारा।
बिहार हैं लेकिन आप जिला अलग है, लेकिन हम लोग जिला की बात करते हैं, हमारे जिला के अगर होंगे तो अच्छी बात है।
नालंदा से मंत्रालय एक मंत्री तो होना चाहिए अब है नीतीश जी। लेकिन ऐसा तो नहीं कि नीतीश जी चूंकि नालंदा के इसलिए कहते हैं कि ठीक है नालंदा से तो हम खुद हैं ही।
<laughs> कहने के लिए तो कहवे करते हैं, लेकिन नालंदा के कार्यकर्ता और जनता चाहती है कि 4 बार हम लोगों ने सांसद बनाया है तो इनको भी मंत्रालय में जगह मिले। ये सोच, हाँ, ये सोच है वहाँ की जनता का।
घर तो मजबूत होना चाहिए,
सब लोग ये आस लगा के देखा है, आज सारे टीवी पे बैठे हुए हैं सारे, हम लोग भी बिहार के अपने नालंदा अलग अलग जगह से मेरे पास आ रहा है कि माननीय सांसद मंत्री बन रहे हैं कि नहीं रहे हैं, लेकिन हम लोग को कोई आइडिया नहीं है। और जैसे ही इस नाम का,
लेकिन नालंदा की इच्छा है।
नालंदा नहीं पूरे प्रदेश की इच्छा है कि कौशलेंद्र जी इस बार मंत्री के रूप में आए।
तो सोचिए नीतीश कुमार का जिस तरह से राजनीतिक एक बार फिर से दोबारा उन्होंने केंद्र की सत्ता में वापसी की है, वो मिरेकल से कम नहीं है। और जिस तरह से लोग कह रहे थे कि नीतीश कुमार अब क्या करेंगे, तो सोचिए नरेंद्र मोदी का पूरा राजनीतिक उत्थान जो है उसको आप नीतीश कुमार से जोड़ के देख सकते हैं। अगर इस बार नीतीश कुमार नहीं होते एनडीए में तो सोचिए एनडीए का क्या होता। और उसी कड़ी में नालंदा एक ऐसा जिला है बिहार से जो नीतीश जी के पूरे राजनीतिक जो उदय है उसके साथ साथ चलता है और वहाँ से 4 बार से कौशलेंद्र कुमार सांसद हैं। आप लोग अपनी राय जरूर दीजिए। Shambhu Kumar Singh, national Dastak, Delhi.
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो national dastak को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। national dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।